नमस्कार मेरे सारे दोस्तों को, Ministry of Communication and I T department of post India की तरफ से निकल के भर्ती सामने आई है, जिसके आवेदन चालू होंगे चार एक दो हज़ार बीस से। और आगे देखते हैं कौन कौन सी पोस्ट पे कितनी वैकेंसीज निकली हुई है। पहली जो पोस्ट है वो है मोटर व्हीकल मैकेनिक की, दूसरी है वेल्डर की, तीसरी है टायर मैन की, चौथी है टिन स्मिथ की और पांचवी है ब्लैक स्मिथ की। टोटल जो नंबर ऑफ वैकेंसी है वो एट है। आप देख सकते हैं कौन कौन सी कैटेगरी के अंदर कितनी वैकेंसीज निकली हुई है। आगे मैं आपको बताता हूँ पे स्केल के बारे में। पे स्केल आपका पर मंथ उन्नीस हज़ार नौ सौ रुपये रहेगा और इस डेट को, इस वैकेंसी को अप्लाई करने की जो लास्ट डेट है वह है उनत वो है उनतीस दो दो हज़ार बीस से पहले पहले आपको इस वैकेंसी को अप्लाई करना है। और इस वैकेंसी के अंदर जो एज लिमिट रहेगी अट्ठारह साल से तीस साल तक के कैंडिडेट्स इस वैकेंसी को आराम से अप्लाई कर सकते हैं। और age relaxation S C S T candidate को पाँच साल का और ओ बी सी कैंडिडेट को तीन साल का एज रिलैक्सेशन दिया हुआ है। और एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें, जिस भी कैंडिडेट ने एट पास कर रखी है प्लस उसके पास जो भी ट्रेड के अंदर वो अप्लाई कर रहा है उस ट्रेड का एक साल का एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है तो वो एलिजिबल रहेगा इस वैकेंसी को अप्लाई करने के लिए। प्लस जो भी कैंडिडेट मैकेनिक मोटर व्हीकल के अंदर इस वैकेंसी को अप्लाई कर रहा है उसके पास ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए, प्लस उसको हैवी व्हीकल चलाने का एक्सपीरियंस होना चाहिए, तभी वो एलिजिबल रहेगा इस वैकेंसी को अप्लाई करने के लिए। इस चीज़ का ध्यान रखते हुए ही इस वैकेंसी को अप्लाई करे। और मेथड ऑफ सिलेक्शन के अंदर इन्होंने यह कहा है कि जो कैंडिडेट मोटर व्हीकल की वैकेंसी को अप्लाई करेगा तो उसका स्किल टेस्ट होगा और प्लस जो भी कैंडिडेट इस वैकेंसी के लिए एलिजिबल होंगे उनको कॉल लेटर के थ्रू बता दिया जाएगा कि उनका क्या सिलेबस रहेगा। अभी इन्होंने सिलेबस सिलेबस के बारे में कोई ज़्यादा डिटेल इसके अंदर दी नहीं गई है। आगे बात करते हैं कि जब आप ये वैकेंसी को अप्लाई करेंगे तो आपका जो बायोडाटा लिखेंगे तो उन बायोडाटा के अंदर कौन कौन से पॉइंट को आपको लिखना है, क्योंकि कई ऐसे पॉइंट होते हैं जब ऑफलाइन हम फॉर्म भरते हैं तो कई पॉइंट्स हमसे छूट जाते हैं। तो इसके अंदर बताया गया है आपको आपका नाम लिखना है जो ब्लॉक लेटर में होना चाहिए, आपके पिताजी का नाम ब्लॉक लेटर में होना चाहिए और आप देख सकते हैं कौन कौन से पॉइंट आपको अच्छे से फिल करके देने हैं। और आगे मैं आपको बता देता हूँ कि कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको अटैच करके इस वैकेंसी के साथ भेजने हैं। आप जो उनसे भी डॉक्यूमेंट आप अटैच करें अटैच करेंगे उन सब डॉक्यूमेंट के ऊपर आपके साइन होने चाहिए, इन चीज़ का ध्यान रखना। और मैं आपको डॉक्यूमेंट बताता हूँ। पहला जो डॉक्यूमेंट है आपको एज प्रूफ का कोई डॉक्यूमेंट लगाना है, एजुकेशन क्वालिफिकेशन का डॉक्यूमेंट लगाना है, टेक्नीशियल क्वालिफिकेशन का डॉक्यूमेंट लगाना है, ड्राइविंग लाइसेंस का डॉक्यूमेंट लगाना है, और अगर आप कोई अदर कास्ट से बिलोंग करते हैं तो आपको कास्ट सर्टिफिकेट लगाना है, ट्रेड एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट लगाना है और आपका कोई रेजिडेंशियल प्रूफ सर्टिफिकेट लगाना है। ये सब आपको डॉक्यूमेंट लगाना है, प्लस उनके ऊपर आपके साइन किए होने चाहिए, तभी वो अनिवार्य तभी वो वहाँ पे आ, माने जाएंगे, अदरवाइज वो ऐसे ही रिजेक्ट कर दिया जाएगा। ये इन्होंने ऊपर लिखा गया है, तो इस चीज़ का भी आप ध्यान रखें। और कौन से एड्रेस पे इस वैकेंसी को आपको भेजना है, इस पोस्ट को आपको भेजना है, कौन से एड्रेस पे इस पोस्ट को आपको भेजना है वो मैं एड्रेस बताता हूँ आपको। इन्होंने नीचे दिया गया, senior manager mail motor services one thirty four A S K Ahir Marg, Worli, Mumbai four double zero four triple zero one eight. इस एड्रेस पे आप स्पीड पोस्ट या रजिस्टर्ड पोस्ट, इन दो पोस्टरों के जरिए आप इस वैकेंसी इस पोस्ट को वहां तक भेज सकते हैं। और आपको ये उनतीस दो दो हज़ार बीस से पहले पहले वहां तक भेजना है। और जो इस वैकेंसी का जो ऑफलाइन Ofline Form है वो मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप डिस्क्रिप्शन में जाके वो फॉर्म को डाउनलोड कर सकते हैं। और इस वैकेंसी से रिलेटेड आपका कोई क्वेश्चन या डाउट हो तो आप आप मेरे से कमेंट में पूछ सकते हैं। और ऐसे ही वैकेंसी की डिटेल टाइम टू टाइम जानने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much.